एक ऑनलाइन रिपोर्ट के अनुसार 18 से 50 वर्ष की उम्र के पुरुष 10 परसेंट कम शुक्राणु बनने से पीड़ित हैं। हालांकि इस समस्या से निपटने के लिए कई घरेलू उपचार उपलब्ध हैं, जिसमें से दूध बड़ी आसानी के साथ उपलब्ध है। निश्चित रूप से शहद के साथ दूध पीने से कम लो sperm काउंट की समस्या से निजात पाया जा सकता है। आयुर्वेद में नपुंसकता और बांझपन की समस्याओं के लिए शहद एक दवा के रूप में लेने की सलाह दी जाती है। हल्के गुनगुने दूध के साथ शहद पीने से प्रजनन क्षमता का स्तर शून्य से साठ मिलियन शुक्राणुओं की संख्या तब बढ़ जाती है। स्वाभाविक रूप से दूध एक हर्बल उपचार है जो कि शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने में मदद करता है। विटामिन और पुरुष सेक्स हार्मोन के उत्पादन के लिए काफी हद तक जिम्मेदार होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो शरीर में कोशिकाओं को फ्री रेडिकल्स की क्षति से बचाने का कार्य करते हैं। साथ ही ये वीर्य उत्पादक नलिकाओं के रख-रखाव के लिए भी महत्वपूर्ण कार्य करता है। दूध में विटामिन ए काफी मात्रा में होता है, इसलिए पुरुषों को ये जरूर पीना चाहिए। शुद्ध और बिना गर्म किया शहद यौन उत्तेजना को बढ़ता है क्योंकि इसमें अनेक पदार्थ जैसे जिंक, विटामिन ई आदि होता है, जो कि पुरुष और प्रजनन स्वास्थ्य को बढ़ावा देने का कार्य करते हैं। इसके अलावा रात को रोज सोते वक्त शहद पिसा लहसुन एक साथ मिक्स करके खाना चाहिए, क्योंकि ये एक आपके सेक्सुअल स्टैमिना और प्लेजर को बढ़ा देगा। इसके अलावा शहद और दालचीनी भी बांझपन, गठिया, बाल झड़ना, दांत दर्द, कफ, पेट की खराबी, वेट लॉस और बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मददगार है। ये भी एक तरह से मदद कर सकता है के रूप में भी कम शुक्राणु के कारणों के रूप में अच्छी तरह से गिनती पता करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ आमतौर पर अधिक प्रचलित हैं कि कारणों में से कुछ कर रहे हैं। अगर आप ये कम शुक्राणु के होने का कारण जान लें तो आप इस समस्या से काफी हद तक निजात पा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें। साथ ही ऐसे ही ढेरों जानकारी के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।